Hi friends, welcome to my channel Mamma and baby care. आज हम जो डिस्कस करेंगे वो करेंगे प्रेगनेंसी प्लानिंग पर। तो आपको 30 से पहले प्रेगनेंसी प्लानिंग क्यों करनी चाहिए, इसके मैं आपको फ़ायदे बताने जा रही हूँ। और अगर आप 30 के बाद बेबी प्लान करते हैं तो उससे आपको क्या-क्या दिक्कत का सामना करना पड़ेगा वो भी मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहली बात, डॉक्टर भी ये एडवाइस करते हैं कि 30 से पहले आप अपना बेबी प्लान कर लें। तो उसके क्या फ़ायदे मिलते हैं? जब आप अपने ट्वेंटीज़ में होते हैं, यानी कि 30 से पहले जो आपकी एज होती है, उस एज में जो वुमेन होती है वो फर्टाइल होती है और वो इजीली कंसीव कर लेती है, प्रेगनेंसी में कोई दिक्कत नहीं आती है, तो नेचुरल प्रेगनेंसी एकदम ईजिली हो जाती है। सेकंड फ़ायदा ये है कि आपका जो बेबी है वो हेल्दी होने के चांसेस ज़्यादा होंगे और आपकी हाई रिस्क प्रेगनेंसी नहीं होगी, तो रिस्क भी कम रहेगा, प्रेगनेंसी स्मूथ जाएगी। तीसरा फ़ायदा, इस टाइम पे आपके पास इतनी एनर्जी होती है कि आप प्रेगनेंसी फेज़ को आराम से पास कर लेते हो। जैसे जैसे थर्टीज़ के बाद हमारी एज बढ़ती जाती है, हमारा कैल्शियम कम हो जाता है और वीकनेस भी आनी स्टार्ट हो जाती है, तो उतना स्टेमिना नहीं रहता। ये तो मतलब फैक्ट है, जो थर्टी से पहले का स्टेमिना वो थर्टी के बाद नहीं होगा, स्टेमिना में फ़र्क आ जाएगा। और सेकंड थिंग कि आप प्रेगनेंसी टाइमली प्लान करोगे तो बच्चे को पालने में भी इजी रहेगा, तो आपको जो एनर्जी है उस टाइम पे बहुत रहती है। और थर्टी के बाद एनर्जी जब कम हो जाती है तो फिर बच्चे के साथ कितनी एनर्जी आपको लगती है, तो वो एनर्जी आपको नहीं मिल पाती है। नेक्स्ट फ़ायदा है कि आपको जो प्रेगनेंसी वेट है वो आप जल्दी से गेन कर लोगे, जल्दी से शेप में भी आ जाते हो, तो जल्दी से रिकवर कर जाते हो, ये भी फ़ायदा है। अब अगर आप थर्टी के बाद प्रेगनेंसी प्लान करते हैं तो आपको क्या-क्या दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। सबसे पहला, जब आप थर्टी फोर के हो जाते हैं उसके बाद आपकी जो प्रेगनेंसी की फर्टिलिटी है वो कम होती जाती है। और सेकंड, आपको हाई बीपी हो सकता है थर्टीज़ के बाद, जेस्टेशनल डायबिटीज़ का खतरा है और आपको फर्टिलिटी ट्रीटमेंट लेने पड़ते हैं। और सबसे बड़ी बात, इसके बाद मिसकैरेज का रिस्क भी ज़्यादा हो जाता है। तो थर्टीज़ के बाद आपकी बॉडी में काफ़ी कॉम्प्लिकेशन आना स्टार्ट हो जाती है, जो कि थर्टी से पहले बहुत कम होती है। तो अगर आप थर्टी से पहले बेबी प्लान करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलने वाले। तो फर्स्ट बेबी तो एटलीस्ट आप थर्टी से पहले प्लान कर ही लें, और हो सका तो दोनों बेबी भी आप थर्टी से पहले प्लान कर लोगे तो आपके लिए वो बेनिफिशियल ही रहेगा। मतलब फिज़िकल हेल्थ अगर देखी जाए तो उस टाइम पे बहुत अच्छी रहती है। और यही रीज़न है कि आपको सजेस्ट किया जाता है कि तीस से पहले बेबी हो जाना चाहिए। वैसे तो आजकल शादी लेट हो रही है तो बेबी भी लेट हो रहा है, कई फिर भी मतलब पैंतीस के बाद भी नेचुरल कई लोग कंसीव कर जाते हैं, पर ऐसे कम चांसेस होते हैं। तो बेटर है कि थर्टी से पहले प्रेगनेंसी करके आप उसके सारे बेनिफिट्स ले लें और बेबी भी अच्छे से ग्रो कर जाएगा, आपको दिक्कत नहीं होगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कब बेबी पल जाएगा। तो ये सारे फ़ायदे हमको मिलते हैं यंग एज में प्रेगनेंसी प्लान करने से। तो I hope आपके लिए ये इन्फॉर्मेशन यूज़फुल हो, और अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।